नमस्कार, स्वागत है आपका SPN9news में। मैं हूं आपके साथ श्रुति। madhya pradesh की राजनीति में हाशिए पर धकेले जाने से नाराज jyotiraditya scindia ने पाला बदलने का फैसला ले लिया। सिंधिया ने दिल्ली में प्रधानमंत्री narendra modi और गृह मंत्री amit shah से मुलाकात के बाद अपना इस्तीफा कांग्रेस की अंतरिम अध्यक्ष sonia gandhi को भेज दिया। हालांकि मंगलवार शाम ही उनके बीजेपी में शामिल होने की चर्चा हो रही थी, लेकिन अभी तक ऐसा नहीं हो पाया है। वहीं इस बीच सिंधिया को मीडिया के सवालों का सामना भी करना पड़ा। सुबह से ही हर कोई उनकी प्रतिक्रिया के इंतजार में। अ, इस बीच एक मौका आया जब वो अपनी कार से उतर रहे थे। इस दौरान मीडिया ने उनसे कई सवाल किए, लेकिन मुस्कुराकर हर सवाल टाल गए। उन्होंने कांग्रेस छोड़ने या बीजेपी में जाने वाले सवाल पर कोई भी जवाब नहीं दिया। उन्होंने अपने जवाब में सिर्फ हैप्पी होली और thank you कहकर मीडिया कैमरे से खुद को दूर कर लिया। बताते चले आपको कि जिस तरह से jyotiraditya scindia हमेशा ही मीडिया में अपनी बातों को बेबाक तरीके से रखते आए हैं, जिस तरह से वो, अ, मीडिया में, अ, जिस तरह से kamal nath सरकार के सभी कामों पर बोलते आए हैं, वहीं अब जिस तरह से jyotiraditya scindia जो है चुप हैं, इस पर भी सवाल उठते हैं। ऐसा पहली बार हो रहा है कि वो चुप हैं। कहा जा रहा है कि बीजेपी की तरफ से jyotiraditya scindia को राज्यसभा भेजा जा सकता है, सरकार ने सरकार में मंत्री भी बनाया जा सकता है। सूत्रों के अनुसार संसद सत्र के बाद मोदी कैबिनेट का विस्तार किया जाएगा और इस विस्तार में सिंधिया को शामिल किया जाएगा। सिंधिया को ये इनाम madhya pradesh में कांग्रेस सरकार गिराने के लिए दिया जाना है। दरअसल jyotiraditya scindia खेमे के विधायक भी कांग्रेस से नाराज हैं। ऐसे ही 20 से ज्यादा विधायकों ने अपने इस्तीफे दे दिए हैं। इन विधायकों के इस्तीफे के साथ ही kamal nath सरकार का गिरना लगभग तय माना जा रहा है और बीजेपी एक बार फिर madhya pradesh में सरकार बनाने की स्थिति में आ गई है। बताते चले आपको कि जिस तरह से jyotiraditya scindia ने कांग्रेस से इस्तीफा दिया है, अब कांग्रेस जो है उस संकट में आ चुकी है madhya pradesh में। हालांकि बता दें आपको कि, अ, जिस तरह से, अ, madhya pradesh की अगर बात की जाए तो 15 सालों बाद कांग्रेस सत्ता में वापसी की है। बताते चलें आपको कि madhya pradesh में अब 15 सालों तक बीजेपी में सत-, बीजेपी सत्ता में रही है और अब फिर से कवायद है कि बीजेपी फिर से सत्ता में वापसी कर सकती है। jyotiraditya scindia के इस्तीफे के बाद से कई सारे कयास भी लगाए जा रहे हैं। बीजेपी में शामिल होने को लेकर यहाँ पर जो बातें सामने आ रही हैं, वहीं kamal nath ने दावा किया है कि वो कांग्रेस में कोई खतरा नहीं है, उनके पास बहुमत है, तमाम तरह की बातें हैं। वहीं अब जो बात की जाए मीडिया में बातें करने की, तो jyotiraditya scindia अक्सर मीडिया में जो है अपनी बेबाक तरीके से अपनी बातों को सामने रखते हैं, लेकिन इस बार जिस तरह से उन्होंने कहा है कि जिस तरह से उन्होंने हैप्पी होली और थैंक यू कहकर जिस तरह से उन्होंने अपने आप को मीडिया से दूर किया है, सोचने वाली बात है, क्योंकि मीडिया में जिस तरह से उन्होंने madhya pradesh में कई कामों पर kamal nath सरकार पर भी निशाना साधा था, kamal nath सरकार पर भी सवाल उठाए थे और इसी बात से ही लग रहा था कि jyotiraditya scindia जल्द ही कांग्रेस छोड़ देंगे। और ऐसे में जिस तरह से जहां लोग होली मना रहे थे, वहीं खबर ये आई कि jyotiraditya scindia ने कांग्रेस से इस्तीफा दे दिया है। अब ये खबर कैसी लगी आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट कर जरूर बताएं। बाकी तमाम जानकारियों के लिए बने रहिए हमारे साथ। मिलेंगे अगले वीडियो में। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें और इस चैनल को सब्सक्राइब करें। नमस्कार।